नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाओ डाउनलोड करो वो ऐप को और गेम्स खेलो और thirty rupees Paytm cash instantly लो। मेरी पेमेंट प्रूफ आपको सामने दिख रही है और इसकी ज़्यादा डिटेल्स में आपको वीडियो चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो भी है और ऐप की लिंक भी है। जल्दी से जाओ, ऐप को डाउनलोड करो और गेम्स खेलो। बहुत ही जल्दी thirty Paytm cash instantly लो, जल्दी डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करो। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, तो आज किसी के कमेंट के बेस पर ये वीडियो होने वाली है और ये वीडियो बहुत आपके लिए खास भी होने वाली है क्योंकि तारक मेहता के जो भी ऑल कैरेक्टर्स हैं, जो भी कैरेक्टर्स हैं उसकी जो पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है, जैसे Jethalaal है और और कोई भी कैरेक्टर है उसके पीछे जो बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है उस सब का मैं आपको ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। और ये वीडियो बहुत लंबी भी होने वाली है, तो जल्दी से वीडियो को पूरा देख लेना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि कोई भी सॉन्ग आता है या किसी के कमेंट पे भी सॉन्ग आता है तो हम उसके पियानो ट्यूटोरियल सबसे पहले करते हैं। और ये किसी के कमेंट के बेस पर थी, सागर दास करके मुझे एक कमेंट आई थी एक, प्लीज़ ऑल कैरेक्टर जो तारक मेहता के उस पर प्लीज़ बना दिए ये वीडियो। तो ये वीडियो आ, पहले से मैं कह देता हूँ कि जो भी कैरेक्टर्स मैं बजाऊंगा उससे पहले मैं आपको नाम भी दे दूंगा कि कौन सा मैं बजा रहा हूँ और उसका मैं बजा के फिर मैं आपको सिखाऊंगा। ओके, तो चलो सबसे पहले मैं आज बजाने जा रहा हूँ Jethalaal का। ओके, तो सबसे पहला Jethalaal का जो बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है वो मैं आपको बजा के दिखाता हूँ, फिर मैं आपको सिखाता हूँ। देखो, ओके, तो ये है Jethalaal का म्यूजिक। अब इसको मैं आपको स्लो में सिखा देता हूँ। ओके, तो चलो देख लेते हैं फिर से एक बार। ओके, तो ये भी आपको पता चल गया होगा। अब इसके बाद दूसरा कैरेक्टर में हम बजाएंगे जिसका नाम है उसका बेटा टप्पू। ओके, जो Tapu Sena का जो बजता है वो सॉन्ग हम वो उसका बैकग्राउंड सॉन्ग हम बजाएंगे। तो वो आपको ट्रम्पेट में सेट करना है। ओके, ट्रम्पेट में। ओके, तो मैं आपको ट्रम्पेट में बजा के दिखाता हूँ।
ओके, तो ये भी आपको पता चल गया होगा। ओके, अब इसको हम स्लो में देख लेते हैं। पहले मैंने आपको बजा के दिखाया, अब स्लो में आपको सिखाता हूँ। देखो फिर से एक बार सिखा रहा हूँ, देखो। तो ये आपको पता चल गया होगा। ये हमारा दूसरा कैरेक्टर जो है Tapu Sena का, वो मैंने आपको बजा के दिखाया। अब जो अगला कैरेक्टर है वो अब मैं आपको बजा के दिखाता हूँ और उसका नाम भी मैं अभी बताता हूँ। देखो अब तीसरा कैरेक्टर है, जो तीसरा कैरेक्टर है अब वो है Babita Ji का। उसके पीछे जो बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है वो मैं आपको बजा के दिखाता हूँ कैसे बजता है। देखो। ओके, तो ये Babita Ji का ये साउंड है, बैकग्राउंड म्यूजिक है। तो अब ये हम स्लो में देख लेते हैं। ओके, तो ये Babita Ji का भी साउंड आपको आ गया होगा। अब चौथा कैरेक्टर कौन सा है वो हम आगे देखते हैं। देखो अब जो आगे चौथा कैरेक्टर है वो है ChampakLaal. ओके, जो बापूजी है, इसका बैकग्राउंड म्यूजिक हम बजाते हैं तो वो कैसे प्ले होता है देखो, हम वो मैं बजा के दिखाता हूँ। उसमें दो ट्यून की जरूरत पड़ेगी, एक है सेलो, ओके, एक है सेलो और दूसरी है वायोलिन। ओके, तो मैं आपको पहले बजा के दिखाता हूँ फिर मैं आपको सिखाता हूँ। देखो ओके, तो ये टोटल मैंने दो बार ऐसे प्ले किया और दो ट्यून की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, तो वो आपको मैंने बता दिया, एक वायोलिन है और दूसरा है सेलो, जिसमें आ, कुछ बीट जैसा बजता है, बीट जैसा सेलो जो ट्यून है उसमें बीट जैसा बजेगा और आ, जो वायोलिन है उसमें ट्यून बजेगी। ओके, तो देखो मैं आपको स्लो में सिखाता हूँ। देखो पहले सेलो में ये बजाना है, दोनों बार सेम ही प्ले करना है, ऐसा प्ले करना है। ओके, ये बजाया, फिर आपको बजाना है। ओके, ये पहली बार आपको ऐसा बजाना है और दूसरी बार अब ये ऐसा प्ले करना है। देखो ओके, ये दूसरी बार ऐसा प्ले करना है। चलो अब मैं दोनों स्लो में दिखा देता हूँ। तो देखो ओके, तो ये ChampakLaal जो बापूजी का ये बैकग्राउंड म्यूजिक मैंने प्ले किया है। ओके, अब इसके बाद पांचवा कैरेक्टर लेते हैं, जो कौन सा होगा वो मुझे पता नहीं, पर वो मैं अभी देखूंगा वीडियो, जो बैकग्राउंड म्यूजिक की कहीं पे भी वीडियो होगी उसके साउंड मैं सुनूंगा, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। मैं पहले पहले मैं प्रैक्टिस कर देता हूँ, फिर मैं आपको सिखाता हूँ। ओके, तो चलो आगे पांचवा कैरेक्टर कौन सा है, कौन सा लेते हैं वो देख लेते हैं। अब जो आगे की जो पांचवा कैरेक्टर है वो है Daya Ben, जो हमारे अहमदाबाद की Daya Ben. उसके हम आ, मैं प्ले करने जा रहा हूँ बैकग्राउंड म्यूजिक, जो आपको संतूर में प्ले करना है। दो ट्यून है मेरे पास संतूर की, एक है और दो है, इसलिए दो है। ये दूसरी मैं बजा रहा हूँ, तो वो कैसे प्ले होती है फिर पहले मैं वो देख लो, बाद में मैं आपको सिखाता हूँ। देखो ओके, तो ये आपको पता चल गया, ये Daya Ben का साउंड है और हम इसको स्लो में पहले प्ले कर देता हूँ, आपको कैसे बजाना है देखो। ओके, मैंने बहुत फास्ट में बजा, बजा दिया, फिर भी मैं आपको स्लो में एक बार दिखा देता हूँ। देखो ओके, तो ये Daya Ben का बैकग्राउंड म्यूजिक भी मैंने आपको सिखा दिया। ओके, अब आगे जो छठा कैरेक्टर है, जो सिक्सवा कैरेक्टर है, वो कौन सा है और वो कैसे बजता है और कौन सा लो, वो मैं पहले देख लेता हूँ। ओके, बाद में मैं आपको सिखाता हूँ। चलो तो वो देख लेते हैं आगे का कैरेक्टर। अब जो आगे जो कैरेक्टर मैं लेने वाला हूँ उसका नाम है Sodhi. ओके, जो सिक्स हमारा कैरेक्टर है, सिक्सवा, वो हमारा कैरेक्टर है Sodhi. और उसमें आपको दो ट्यून की ज़रूरत पड़ेगी। वन है संतूर टू, जो मैंने अभी आपको Daya Ben में बजा के दिखाया, वो संतूर वाला ट्यून। ओके, और दूसरा आपको चाहिए ये वाला वायोलिन वाला। ओके, और ये एक वायोलिन वाला आपको ट्यून चाहिए। ये दोनों आपको ट्यून चाहिए जिसमें आप बजा सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बजा के दिखाता हूँ, देखो। ओके, तो ये मैंने आपको पूरा पहले बजा के दिखाया, अब मैं आपको सिखाऊंगा कैसे प्ले करना है। तो सबसे पहले आपको ये वाली ट्यून ऐसे प्ले करनी है। ओके, तो ये आपको सबसे पहले ट्यून आपको ये प्ले करनी है। ओके, अब इसके बाद आपको ट्यून प्ले करनी है ये वाली। ओके, तो ये आपको पता चल गया। तो सबसे पहले से मैं आपको पूरा फिर से एक बार Sodhi का कैरेक्टर मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे प्ले करना है, संतूर में सबसे पहले प्ले करना है, ये हो गया। अब उसके बाद आपको प्ले करना है ये वाली ट्यून में।
ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब चलो आगे सातवां कैरेक्टर कौन सा है, सेवन नंबर का कौन सा कैरेक्टर लेते हैं वो मैं देख लेता हूँ, और को उसका बैकग्राउंड म्यूजिक कैसा है वो भी मैं देख लेता हूँ। ओके, तो चलो अब अगला कैरेक्टर। अब जो आगे सातवां नंबर का जो कैरेक्टर है वो है, सेवन नंबर का जो कैरेक्टर है वो है बागा। ओके, तो उसका हम आ, मैं पहले बजा के दिखाता हूँ उसका बैकग्राउंड म्यूजिक। उसको आपको उसमें आपको चाहिए trumpet music. Okay, trumpet music, तो वो पहले मैं बजा लेता हूँ फिर मैं आपको सिखाता हूँ। ओके, तो ये आपका ट्रम्पेट में जो बागा वाला बैकग्राउंड म्यूजिक है वो हम बजाएंगे, वो आपको अब मैं सिखाता हूँ। मैंने बजा लिया, अब मैं आपको सिखाता हूँ। ओके, तो ये भी आपको पता चल गया, ये सेवन नंबर का हमारा कैरेक्टर था जो है बागा। ओके, अगर अब आगे आएगा एट नंबर का कैरेक्टर, वो कौन सा होगा वो मुझे नहीं पता, वो हम आगे देखेंगे। ओके, तो चलो वो भी देख लेते हैं कौन सा है कैरेक्टर। अब आगे का जो एटवा एट जो कैरेक्टर है उसका नाम है हाथी, डॉक्टर हाथी, और वो आज हम प्ले करेंगे। आ, पहले मैं बजाता हूँ फिर मैं आपको सिखाता हूँ। ओके, और वो ट्यूनिंग है ट्रॉम्बोन, ट्रॉम्बोन। ओके, ट्रॉम्बोन है और आ, वो मैं प्ले करने जा रहा हूँ। पहले हाथी, डॉक्टर हाथी का ये बैकग्राउंड म्यूजिक। ओके, तो ये मैंने पूरे का पूरा डॉक्टर हाथी का बजाया, बहुत लंबा था पर आपको मैं स्लो में बहुत आसानी से सिखा दूंगा। देखो, सबसे पहले आपको बजाना है, सॉरी पहले से देखो, सॉरी, ओके, तो ये मैंने पूरा बजाया। ओके, और अब मैं फिर से एक बार आपको स्लो में सिखा दूं जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखो, ओके, तो ये मैंने हाथी का बजा, डॉक्टर हाथी का मैंने ये पूरा बैकग्राउंड म्यूजिक बजा दिया। आज आठ एट कैरेक्टर तक ही रखते हैं, बाद का जो पार्ट टू होगा वो मैं अगले अगले एपिसोड में जो दूसरा हमारा पार्ट आएगा उसमें मैं आपको जो आगे के कैरेक्टर होंगे वो मैं आपको बजाऊं बजा के दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगला जो जो भी कैरेक्टर बचे हैं वो सब मैं अगले पार्ट टू में मैं आपको सिखाऊंगा। अगर ये वाला आपको पूरे का पूरा बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि कोई भी न्यू सॉन्ग आता है तो हम उसकी पियानो ट्यूटोरियल सबसे पहले करते हैं। और ये जो आठ कैरेक्टर हैं जो उस वो आपको आ ही गए होंगे, वो I hope मुझे पता होगा। और जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।